हाई स्टुडेंट्स, वेलकम टू प्रग्या स्मार्ट क्लासिस, हेर वी आर डिस्कसिंग अबाउट बाउट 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 क्लास तो आज हम बात कर रहे हैं अपने सबसे फर्ष्ट टॉपिक के बारे में जो कि है रीप्रोड़क्शन या जीवों में जन करूरों तरह के जीव अपने आसपास देखते हैं और आप देखते हैं कि हर एक जीव अपने जैसे जीव को जन्म दे सकता है आप देखते हैं कि एक इंसान अपने जैसे बच्चे को जन्म दे सकता है एक जो पेड है उसका आप भी जमीन में लगाते हैं तो उसके जैसा पे कहते हैं पूरे जीवा में अगर आप देखोगे तो सबसे important process है ये क्योंकि इसके थ्रू ये अपने जैसे जीव produce कर सकता है जैसे हम देखते हैं कि हम photocopy कराते हैं किसी भी चीज की जितने ही चाहिए photocopy करा सकते हैं उसी तरह से ये क्या करता है अपने जैसे characters की photocopy करके एक नया जीव produce करता है हाला कि यहां पर पूरे सौपर तीशाथ character बैसे नहीं होते हैं जैसे कि हम photocopy में करते हैं एसा नहीं कि इंसान किसी plant को जन्म लेते हैं तो यह एक छोटा सा idea है अब हम उसके बारे में बात करेंगे डीटेल में लेकर असपर पहुँचने से पहले सबसे जो एक important हमारे पास term आता है उसे हम कहते हैं जीवनब्धी तो जीवनब्धी का मतलब क्या होता है इसको हम कहते हैं इंगलेस में life span जन्म लेता है कोई भी जीव और म्रत्यू तक पहुंचता है तो इस जन्म से म्रत्यू तक की जो बीच की यात्रा है पूरी जो ये मतलब जतना भी time interval है या जो भी period है ये क्या कहलाता है life span कहलाता है जिसमें कई सारी चीज़ां होती है ब्रध्धी होती है बिकास होता है प्रजनन होता है तो इस तरह की सारी गतिविदियां शामिल है और हम इसकी बात क्यों कर रहा है क्योंकि हमें ultimately पहुँचना है प्रजनन तक तो हम इसलिए जीवन अब्धी के भी बात कर रहा है तो जन्म से उसकी प्राक्रितिक मिलत्यों तक की अब्धी को हम क्या कहते हैं जीवन अब्धी या लाइफ इस्पान कहते हैं अलग अलग जीवां में यह अलग अलग हो सकती है चाहे वो पादफ हों चाहे जन्तु हों चाहे सूख्ष में जीवां मतलब यूनि-cellular organisms या micro organisms उ परियाब रहनसे कस तरह से अनकूलन कर पा रहा है किया जैसे कि बात करें जैसे कि तुल्सी है जो हमारे यांग नों में चाहती है तो जैसे जानपरों की बात करें, अपने आसपास जो हम देखते हैं, जैसे गाई भैस देखते हैं, 12-15 साल, 20 साल तक यह जीती है, जैसे कोई कुटा है, 12 साल लगवग उसकी जिसकी एज होती है, फिर इसके अलावा जैसे हम बात करें, जो मॉस्कुटों हमारे सामने गूमते रहते हैं, 7-8 देन है, कशुआ जैसे आप देखते हो, वो लगवग 500-300 साल जीता है, कोई पैरेट जैसे घर में पाले होते हैं, उसकी एज कितने होती है, लगवग 100-140 साल तक की उसकी एज होती है, ठीक है, तो यह बहुत कम से बहुत ज्यादा तक भी हो सकता है, दिनों य यह जो मतलब जीवन अब दी, वो 3000 साल तक की हो सकती है, तो अलग-अलगतर है कि यहाँ पर आप केरेक्टर देख सकते हो, और एक बहुत लंबी बैरियेशन देख सकते हो यहाँ पर, जन्म प्रजनन जन्म या जैसे हम प्रजनन भी कह सकते हैं, रिप्रोडक्शन, तो जैसे हम एक जीव है, और हम अपने जैसा एक नया जीव अगर प्रडूस कर पा रहा है, तो यह क्या है, हम दोनों के बीच के जो भी केरेक्टर हुआ है, यह क्या है, प्रजनन है, ठीक है, तो अपने जैसे जीव को जन्म कर पाने की छमता प्रजनन कहलाती है, जो अपनी न तो यह किस चीज के कारण है प्रजनन के कारण अगर यह ना होता तो जो आदी मानों पैदा हुआ वो मर जाता और कोई नया जीव नहीं आ पाता कोई भी जैसे प्लांट है उसका अगर सीड फॉर्म नहीं होता मतलब बीज नहीं बनता तो उससे नया प्लांट नहीं बन पाता क्योंकि उनमें एक न्रन्ता वनी हुई है प्रजनन की कारण जब भी जीव बिक्सित हो जाता है तो वो प्रजनन करके एक नया जीव बना देता है और फिर वो म्रत्यू मत हो थो तो अगर जैसे और जैसे वह उसकी मौथ हो पूरे इस जीब जगत में प्रजनन की क्या भूमिका है अगर ना हो प्रजनन तो क्या हो सकता है तो सबसे पहली बात तो हम करी चुके हैं प्रजाती की नरंतर अगर प्रजाती को आपको नरंतर बनाए रखना है आप चाहते हैं कि एक प्रजाती करोड़ों साल या हजारों ल यह आपाएगा मतलब बहां से पूरे अफसर खत्म हो जाएगे कि वह जाती आगे बढ़ सके फिर इसके बाद क्या है जैब बिकास आप आज के समय में देखते हो कराव लाखों टाइप के प्लांट से हैं लाखों टाइप के एनिमल्स हैं लाखों टाइप के माईक्रो और्ग है चिमपेंजी से जैसे हम बात करते हैं कि जो हो कहां से हों कहां से ऌक राफ के यां र λέपपायल्स से डैवलप होके अर और मतलब और आपकी बिल्कुल सबसे उरनलाभ और उनि 97urt है कि जब भी प्रज화न होता है तो नए वह आते हैं और जिसके कारण वो नए-नए बाताबरण में रह सकता है, नए-नए तरह की चीज़ें अपने अंदर अडेप्ट करता है और जिसकी कारण वो बिकास को प्राप्त होता है, फिर इसकी बाद पारेस्थितिक साम में अलग-अलग तरह की और्गनिजम्स हैं और सभी के बीच में एक रिलेशन है, सभी के बीच में एक साजह संबंध है, वो चाहे रहने के लिए हो सकता है, जगाह को लेकर हो सकता है, वो खाने को लेकर हो सकता है, वो उनके बीच में एक प्रतिस परधा भी हो सकती है, लेकिन इन सभी चीजों के कारण परिया बरण में एक बैलेंस बना रहता है, जिसकी ह हमारे लिए सक्ट ज़रूरत होती है जैसे आप देखते हैं कि मालो कोई छिपकली यह तो वो पुसकी कीड़े को खाती है कि कोई चडिया है जो वो और ज। किसी । दूसरे इंसेक्ट को खा हम plants खाना चोड़ दें तो plants एक बहुत बड़ी रेंजर में फैल जाएंगे ठीक है अगर मानलो छिपकली कीड़े खाना बंद कर दे तो क्या होगा इंसेक्ट की बहुत बड़ी जनरेशन क्रियोट हो जाएगी जिससे हमें प्रॉब्लम हो जाएगी तो यह सारी चीजां कहां से हो पा रहे हैं सभी फॉर्म कैसे हो रहा है और ऐसा है कि मानलो हम प्लांट्स खा रहे हैं ठीक है और हम इसको लगातार कंजूम करते जा रहे हैं और प्लांट उसे आगे नहीं बढ़ा रहा है नए सीड प्रॉड्यूस नहीं कर रहा है नए प्लांट्स नहीं बना रहा है तो क्या होगा कि एक टाइम पर वो सारे प्लांट्स खत्म हो जाएंगे और अब हमारे पास क्या है हमारे पास कोई फूर्स भी नहीं बचा है तो तो आप देख रहा है मतलब प्लांट्स प्रजनेन कर पा रहे हैं तब हमें फूड मिल पा रहा है तो हम सभी के बीच में एक संबंद है और वो संबंद किसके द्वारा इस्थापित किया जा रहा है फिर इसके बाद खादे सुरक्षा बही जो खादे सुरक्षा की बात कर जैसे माल लो आपके पास पहले 10 चीज़ें हैं और आपके पास 10 लोग हैं तो आप क्या करोगे एक एक चीज़ दस लोगों में देदोगे फिर हम कह रहा है कि प्रजनन हो जाए तो वह 10 से घटके 5 हो गई अब आपको 5 कुछ 10 में बांटना है तो आप क्या कर दोगे आदा लेकिन वह और कम हो गई अब वह बची सिर्फ एक और लोग कितने हैं दस हैं तो आप उसे कैसे बांट होगे तो क्या है यहां पर आप देख रहे हैं खाद्य सुरक्षा अगर प्रजनन नहीं होगा तो चीजों की कम ही होती जाएगी और चीजों की कम ही होती जाएगी तो जैसे वह एक बचा है दस लोग आपस में लड़ेंगे अब उसमें से जो बैश्ट होगा वो ले जाएगा उसे तो इस तरह की समस्याएं पैदा हो सकती हैं अगर प्रजनन नहीं हो पाएगा तब अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि जो प्रजनन है वो कितने टाइप का हो सकता है कौन से प्रजनन की क्या खासियत है उसके बारे में हम डीटेल में बात करेंगे लेकिन हम सबसे पहले देखते हैं कि प्रजनन की प्रकार कितने होते हैं किस आदार पर उसे हमने विभाजत किया है उससे पहले एक और चीज जो पूरी हम लाइफ साइकल की बात कर रहे थे लाइफ इस्पान की बारे में जन्म से प्रारम होता है सबसे जो फर्ष्ट इस्टेप है वो क्या है जन्म पहले धरती पर आएगा कोई भी जीव उसमें ब्रद्धी होगी ब्रद्धी और विकास दो चीजें आती हैं यहाँ पर Growth and Development ठीक है Growth and Development मतलब ब्रद्धी और विकास दो अलग अलग चीजें हैं कि जैसे हम जब एक साल के थे तो हमारी हाइट कुछ अलग थी हमारी हैल्थ अलग थी हमारे अंदर के जो characters वो अलग है आज जब हम 11-12 साल के हैं तो क्या है कि हमारे अंदर कई तरह की बिकास हो चुके हैं, कई तरह के character डेवलप हो चुके हैं, हमारी size बढ़ चुके है, हमाई beard हो ही है hairs बढ़ चुके है, तो देख रहा है, आए हम ब्रत Queens हो चुके है, बिकास कैसे? कैसे, जब कोई 1 साल का बच्चा है वो बोलना हीं पाता था वो चल नहीं पाता था, वो किसी तरह का काम नहीं कर पाता था, लेकिन धीरे धीरे बच्चे जब बड़ा होता है, तो वो क्या कर पाता है, सारी चीजें कर पाता है, वो लिख सकता है, वो पढ़ सकता है, तो मतलब दिमाग का विकास होता है, सारी रिख विकास होता है, ये सा और बिकास करते हुए वो कहां पर पहुंच जाता है प्रजनन करने की अवस्था पर पहुंच जाता है हर एक जीव में यह दौर अलग अलग होता है कि कब वो प्रजनन के लायक होगा जैसे अगर हम इंसान में ही बात करें तो मेल और फीमेल इन दोनों में यह बिलकुल अलग अलग होता है कि मेल की मैचुरेस अंधारा साल मैं प्रजनन के योग्य होता और फ्र परेजमल के यह में अर्च जादा से जादा कभी कभी 17 जीवों बना चुका होता है तो धीरे धीरे उसके जो बॉड या जो इसका शरीर है उसमें नकार आतमक परिवरतन होते रहते हैं मतलब negative changes जैसे कि क्या होता है बाल जढ़ने लगते हैं एजिंग होने लगती है जो skin है वो मतलब पुरानी होने लगती है जो taste gland है आपको कुछ समझ नहीं आता दिखाई नहीं देता है सुनाई नहीं देता है तो यह सारी चीज़े हैं जिसके कारण जब पूरी बॉड़ी पूरी तरह से सिथल हो चुकी है तो अब क्या होगा जीब की म्रत्ती होगी तो इस तरह से एक जीब की पूरी life cycle complete होते हैं जैसे life span कहते हैं या जैसे हम जीवन प्रजनन और एक होता हैं लेंग प्रजनन किस बैसेस कि किसी भी जीब को बनाने बाले जनक कितने थे या Currents कितने थे अगर इक पीरेंट टिवारह एक जीब का निर्मार हो रहा है तो उसे हम क्या कहेंगी और लैंग जानन जब ऑनोने दूज Europos हैं तब हम से क्या कहते हैं टो पेरेंट्स के नमबर के आधार पर यहां पर बात यहीं पर कर लेते हैं कि लेंगे कोशी पर कहा हैं मतलब किसी पर यहां कि मैं दॉए नए जीप का निर्मान नहीं होता है कोई special type of cells form नहीं होती है body की किसी भी cell से नए organism का formation हो सकता है लेकिन लेंगिक जनन में ऐसा नहीं होता है आप अगर चाहोगी इंसान अपना हाथ काट देग और उससे एक नया बच्चा पैदा हो जाए तो नहीं हो सकता आप कोई भी body की cell remove करोगे उससे कोई नया organism form नहीं हो सकता लेकिन जो अलेंगिक जनन है यहाँ पर अगर उसकी body का कोई भी इससा टूटके भी गर जाए तो बहां से एक नए जीब का निर्मान हो सकता है तो आप देख रहा है कि बिल्कुल specific है कि अगर हम लेंगिक जनन चाहते हैं तो body में एक important या essential part होगा जो उससे related होगा उस part के अलावा कहीं सब भी एक नए जीब का निर्मान नहीं हो सकता है तो वो cells जिसके द्वारा नए जीबों का निर्मान होता है वो लेंगिक cells उन्हें हम क्या कहते हैं gametes कहते हैं जब हम बात करते हैं sexual reproduction की इस सब के बारे में हम deep में चर्च unit 자 की हम बता चुके है कि अलैंग एक जनन क्या होता है जहां पर सिर्फ एक ही जो parent है वो इंवाल होता है और इससे एक नए जीब का निर्मान होता है और यहां एक खासियत यह है कि जो भी office spring बनेगी जो भीrison तथी होती हो असे हम क्या कहते है वह बिल्कुल एक जैसी होगी मतलब आकارी की रूप से और आनुबान्शिक रूप से मतलब जो पेरेंट्स के केरेक्टर को आगे लेके जाते हो क्या कहला है आनुबान्शिक्ता कहलाती है इस्ति किए sé की वीडिये तो वो क्या है कि वो जैनेटिकल ट्रांसफर हुआ है ठीक है तो हम बात कर रहे हैं यहां पर बाहरूप आकार प्रकार आनुवाशिक रूप से बिलकुल एक जैसे होते हैं जैसे हम कहते हैं फोटो कॉपी कर दी हमने किसी चीज की तो आप फोटो कॉपी में डिफरेंसियेट बिफेद नहीं कर पाओगे ऐसे ही अलेंगक जनन से जो दोजीप बनेंगे आप ऊनमें किसी भी प्रकार का बिभेद नहीं कर पाओगे और इसलिए हम इनको क्या कहते हैं क्लोन कहते हैं ठीक है और अलेंगए दो तरह की कोशिकाएं होती है, एक होती है कायक कोशिका, जिसको हम क्या कहते है, सॉमेटिक सेल कहते है, और एक कोशिका होती है, जिसे हम कहते है, लेंगिक कोशिका, लेंगिक कोशिका का मतलब क्या होता है, सेक्सुल सेल, अब इन दोनों में डिफेंट क्या है, कायक कोशिका एंसी कोशिका है जो हमारी बॉडी को बनाते हैं ठीक है या हमारी टूट फूट से मरम मत करने में या जो भी इंजरी होगी उसको ठीक करने में हेल्प करेंगी जैसे आपको कहीं चोट लग गई तो बहाँ पर जब आपका गाव भर जाता है तो वो कौन सी कोशिकाओं के थु लेकिन आपको एक नए जीप को फॉर्म करना है तो वो कौन से होगा लेंग कोशिकाओं से होगा ठीक है जो बॉडी में एक पर्टिकुलर प्लेस पर बनती है अगर हम बात करना है लेंग प्रजनन की लेकिन अगर हम बात करें अलेंग प्रजनन की तो यहां पर नए जीप क निर्माड किस से होता है कायक कोशिकाओं से या कह सकते हैं हम कि उनकी बॉडी में सिर्फ और सिर्फ कायक कोशिकाओं ही पाई जाती है जिससे वो बॉडी की टूट फूट मरमत या सारी की सारी प्रक्रियाओं को संचालित करेंगे और साथ ही प्रजनन भी वो इसी के साथ करत अगateg कोशिकाओं का अलंग होता है लेंगेप गोशिकाओं का मेरा ही फॉय खुच्ट सबर्म परत इक डीड़ ससे एक ही पेरेंट के थुरू नए और्गेनिजम का फॉर्मेशन हो गया है तो इससे हम क्या कहेंगे अलेंगे जनन या एसेक्सुल रिप्रोड़क्शन कई सारे और्गेनिजम से जिसमें यह प्रजनान होता है अब आप देख पा रहा हो ना कि सिर्फ सिंगल पेरेंट है वह बह कोश एनिमल्स में होता है ठीक है जैसे कि एक कोश की अजीव हैं तो सबसे सरल जीव हैं अब मतलब आप कॉम्प्लिकेशन की उम्मीद ही नहीं कर सकते हैं तो यहां पर सिर्फ एक कोशी का के थुरू ही नय और्गेनिजम का फॉर्मेशन हो जाता है जैसे हम कहते हैं का जिससे आप बहुत ज्यादा परिशित होंगे एक कोश की यह जीव होता है यह और इसकी कोशी का का यहां पर चित्र बना हुआ है दो चीजें हैं यहां पर न्यूकलियस जिसे हम कहते हैं केंद्रक किसी भी कोशिका का सबसे महत्यकून भाग और उसकी चारों तरफ जो ल कि बारह क्या कर रहे हैं है दो अलग अलग संतंति यों निर्माळ या औंस परिंग का निर्माद या प्रोजेनी निर्माट कर रही है दोनों के बाजु में यहां पर लिखा भी हुआ है क्या है, drs अब आप देख पा रहा है कि दोनों एक दूसरे से बिलकुल similar होते हैं आप यहां पर आपका एक प्रश्न हो सकता है कि ये बिलकुल बाहर से एक जैसे नहीं देख रहा है उसी तरह की दूसरे के पास हैं ठीक है फिर इसके बाद कई तरह के और और्गनेजम से जैसे पेरामीशियम है या यूगलीना है या इस्थ है इन सभी में मतलब और कैटेगरी बनाए अगर हम तो एलगी हो सकते हैं जन्हें हम शेवाल कहते हैं बैक्टीरिया जन्हें जीवान के बारे में कि लेंग जनन क्या होता है तो लेंग जनन का सीधा सा मतलब है कि जहां पर दो पेरेंट्स इनवल्व होते हैं और एक नए जीव का निर्मान करते हैं वो कहलाता है लेंग जनन अब जैसे माल लो यह है एक और यह दूसरा ठीक है अब इसके इनको देखके ही और कैरेक्टर अलग है outta यह वो बिल्कुल दुखने में अलग है कोई देखने मैं बिल्कुल अलग है दूनों इक दूसरे से बिल्कुल character भी आएंगे ठीक है यहां से जो कोशी का आई अभी आपने बताया था ना कि इनमें लेंग कोशी का बनती है और उसी के द्वारा प्रजनन होता है तो मेल में एक लेंगे कोशी का बनी जिसका आपने नाम सुना होगा जिसे हम कहते हैं स्पर्म या शुक्राणू कहते हैं उसी तरह से फीमेल में भी एक कोशी का बनेगी जिसे हम क्या कहते हैं अंडाणू कहते हैं या उसे ओवम कहते हैं तो यहां पर स्पर्म का फॉर्म का फॉर्म का फॉर और अब ये दोनों आके जुड़ जाएंगे और दोनों जुड़ के क्या बनाएंगे एक नई सेल बनाएंगे जिसे हम कहते हैं जाइगोड जीवन की फश्ट सेल यह आगे जाके आठ नो महीने तक डैबलप होगा और क्या बनाएगा एक छोटा सा ओर्गनेजम बनाता है ठीक है यह एक छोटा सा ओर्गनेजम बनाया है उसने जैसे हम क्या कह सकते हैं एंब्रियो और आगे जाके यह फीटस के फॉर्म में डैवलाफ होता है तो उसमें अब लड़के के करेक्टर भी होंगे और उसमें लड़की के करेक्टर भी होंगे तो लेंगे जननन की यह खाशि तो यह दोनों योग्मक आयेंगे और आपस में जुड़ जाएंगे यहां पर जुढ़ गये इनके जुड़ने की process को हम क्या कहते हैं निशेचन कहते हैं जिसका एंगलेश नाम क्या है fusion यह फटलाईजिफन ठीक है यह जुड़ने के बार एक नई कोशी का बनाएंगे जिसे जीवन की प्रथम कोशी का कहा जाएगा और ये आगे जाके एक नए जीप का निर्मान करेंगे इसके उधारण कौन-कौन से होते हैं उत्पादक हुआ जंदु-जगत अब उत्पादक का मतलब क्या होता है प्रडूसर जिसे हम कहा जाता है प्रड और इंडारेक्ट्ली कोई आप जैसे जानवर की भी बात करें जो मासा घारी है तो वो भी आप हरत्यक शुरूप से किस पर निर्वशर है वो प्लांट पर निर्वशर है जैसे कि मान लो कोई सेर है उसने किसी गाया को खा लिया तो उस गाया के पास खाना कहां से आता था उसके पास आता था plant से, तो जो भी nutrients उसमें develop हुए हैं, वो कहां से आया है, plant से आया है, और उसी को अब किस ने ले लिया है, लॉयन ने ले लिया है, ठीक है, तो इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, producer कहते हैं, क्योंकि पूरे world के लिए, एक base प्रोवाइड कराते हैं, food का, asexual reproduction पाया जाता है, जैसे कि हमने बात की थी, अभी शेवालों के बारे में भी बात की थी, green algae कहते हैं, red algae, brown algae, ये जो सारी चीज़ें आती हैं उसमें, इसके अलाबा, जन्तु जगत, जो animals आप देख रहे हो, इन सभी में लेंग एक जननन होता है, animals भी higher category के, ठीक है, कुछ lower category के होते हैं, animals, जैसे कि हम बात करें, hydra के बारे में बात करें हैं, तो hydra क्या करता है, वो asexual reproduction करता है, लेकर वो है तो animal, तो हम क्या बात कर रहे हैं, कि जो higher organisms होंगी, या जो higher animals होंगी, उनमें sexual reproduction present होता है, ठीक है, अब यहाँ पर जैसे हम अभी बात कर रहे थे, जो वो आपको सामने diagram के form में दिख रही है, हमने बात कि थी कि एक male है और एक female है, तो यह female है, और यह है male, तो यहाँ से egg form हुआ, और यहाँ से sperm form हुए, दोनों fuse हुए, और इनने क्या बनाया जाइगोड, जिसके पास 46 chromosome है, ठीक है, हम जानते हैं कि एक कोशिका में 46 chromosome होते हैं, और यह 23 pair में, मतलब जैसे कहते हैं एक जोडी, जूते में कितने होते हैं, दो होते हैं, 23 pair है, मतलब 46 chromosome होंगे, यह आगे चल के, डैबलफ होगा, और क्या बनायेगा, एम्ब्रियो बनायेगा, जिसे हम कहते हैं, भ्रून, ठीक है, अगर human में sexual reproduction की बात करें, या लेंगिक प्रजिनन की बात करें, तो यहाँ पर दो अलग-अलग तरह की कोशिकाइं बनती हैं, जिनने हम लेंगिक कोशिकाइं कहते हैं, जो नर्मे कोशी का निर्मेथ होती है उसे क्या कहते है इस्पर्म कहते है और जो मादा में कोशी का निर्मेथ होती है या जो फीमेल में कोशी का निर्मेथ होती है उन्हें क्या कहते है उन्हें हम कहते है ओवम जब यह दोनों मिलती है आपस में तो जुड़के क्या बनाती है फ्यूज होती हैं जिसे हम क्या कहते हैं जाइगोड कहते हैं जीवन की फर्ष्ट कोसी का युगमनज जिसे कहा जाता है यह आगी जाके और डवाइड होती है और नौ माहिने के बाद एक नए बच्चे को जन्म देती है तो इस तरह से लेंगिक प्रजनान होता है यूमन में इसके बारे में हम डीटेल में बात करेंगे अपने अगले चेप्टर्स में अगर बात करें प्लांट्स की तो प्लांट्स में सेक्शुल रिप्रोडक्शन करने वाला ओर्गन कौन सा होता है या लेंगिक प्रजनान करने वाला अंग जो है वो पुश्प होता है जिसे हम फ female gamete का formation होता है एग के फॉर्म में मतलब अंड कोशिका के फॉर्म में और यहां पर जो pollen tube या जो आप देख रहा है एंथर, filament जैसी structures है जहां पराग कोश जहां पर बहुत सारे पराग निर्मित होते हैं यह आगे चलकर अंड कोशिकाओं से सनलेथ होते हैं मतलब fertilize करते हैं औ इंबरियों के तौर पर